वो दिन ऐतिहासिक रहा। इतिहास के पन्नों में स्वर्णिम अक्षरों में अंकित हुआ। 21 अप्रैल 2022, जब राजस्थान की धरा पर आशाएं, उम्मीदें और विश्वास ने एक साथ मानवता के साथ कदम से कदम मिलाकर ऐसा इतिहास रच दिया जिसे देखकर राजस्थान का हर एक नागरिक अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रहा था। ये कोई आम दिन नहीं था। मौका था राजस्थान विधानसभा में उपनेता प्रतिपक्ष व चूरू विधायक श्री राजेन्द्र राठौड़ जी के जन्म दिवस का, जिसे हर कोई सदैव याद रखना चाहेगा। सूरज की पहली किरण के साथ ही लोगों का उत्साह, उमंग और मानव सेवा के अतुलनीय कार्य रक्तदान के लिए स्वैच्छिक रूप से हजारों प्रदेशवासियों ने राजस्थान के सात संभाग और 33 जिलों में अलग-अलग स्थानों पर आयोजित शिविरों में सम्मिलित होकर रक्तदान कर एक नया इतिहास रच डाला। रक्त की एक-एक बूंद एकत्रित की गई और प्रदेश भर से चौवालीस हजार से ज्यादा यूनिट रक्त संग्रहित किया गया। ये विश्वास था अपने सबसे लोकप्रिय नेता जननायक बाबोसा श्री राजेंद्र राठौड़ जी के लिए, जिनके जन्म दिवस पर जात पात के बंधनों से ऊपर उठकर लोगों ने एक दूसरे के साथ जिंदगी की बूंदों का दान किया, यानी रक्तदान कर उनके शुभचिंतकों, समर्थकों और प्रदेश के हजारों लोगों ने रक्तदान के इस महाकुंभ में रक्तदान कर लोगों की जिंदगी बचाने का अनुकरणीय कार्य किया। ये पहला मौका नहीं था जब चूरू के लोक लाडले विधायक श्री राजेंद्र राठौड़ जी के लिए रक्तदान शिविरों का आयोजन किया गया हो, लेकिन इस बार इसे जिस वृहद स्वरूप में प्रदेश भर में उनके जन्म दिवस पर आयोजित किया गया, वो सचमुच अकल्पनीय व अद्भुत रहा है, क्योंकि इस आयोजन से एकत्रित रक्त से हजारों लोगों को जिंदगी देने का कार्य किया जाएगा। रक्तदान शिविरों में बड़ी संख्या में लोगों का शामिल होना श्री राजेंद्र राठौड़ जी की जनता के बीच उनकी लोकप्रियता की कहानी स्वयं बयां कर रही है। प्रदेश भर में करीब 190 से ज्यादा शिविरों के सफल आयोजन के पीछे रक्तदान के प्रति श्री राजेंद्र राठौड़ जी की गंभीरता और सजगता भी है। वो स्वयं लंबे समय से रक्तदान करते आए हैं और आम जन को भी रक्तदान करने के लिए प्रेरित करते रहे हैं।
इन शिविरों में कई स्थानों पर उनकी सहभागिता और रक्तदाताओं के प्रति उनका सम्मान बेमिसाल रहा है। शायद उसी की बदौलत ये रक्तदान शिविर का महाकुंभ सफल हो पाया और सार्थक मुकाम पर पहुंचा। समाज में ऐसे आयोजन प्रेरणा पुंज से कम नहीं है। इनका मकसद नेक है। इन शिविरों में छिपा हुआ उद्देश्य भी मानवता को मानवता से जोड़कर एक ऐसे समाज का निर्माण करना है जिसमें एक दूसरे की मदद कर इंसानियत की बेमिसाल प्रतिमा को गढ़ना है। आइए एक कदम बढ़ाएं आशा के उस सफर पर। चलो मिलकर रक्तदान कर नया इतिहास बनाएं। आपका ये प्रयास सुकून पहुंचाएगा आपको और उन लोगों को जो खून की कमी से जूझ रहे हैं। आपके लहू की एक-एक बूंद आशा है, उम्मीद है उन परिवारों के लिए जिनके अपने खून की कमी के चलते जिंदगी और मौत के बीच जंग लड़ रहे हैं।